पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं, बढ़े। संविधान की इस विकास यात्रा में हम आपको Inter-State Relations का चैप्टर पढ़ा रहे हैं। इंटरस्टेट रिलेशन के इस चैप्टर में हमने आपको बहुत खूबसूरती से कराया कि इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट क्या है। फिर हमने आपको उसकी कई सारे प्रॉज एंड कॉन्स जो नया अमेंडमेंट बिल आया है 2019 में वो बताए। हमने बताया कि क्रिटिक्स के क्या ऑब्जेक्शंस हैं उस बिल को लेकर के। हमने बताया कि फॉरवर्ड रोड क्या रह सकता है, सोल्यूशन क्या हो सकता है फ्यूचर में। हमने उन चीज़ों को समझा। फिर हमने इंटरस्टेट काउंसिल्स के बारे में बहुत खूबसूरती से पढ़ा आर्टिकल 263 के तहत, और हमने देखा कि ये कितनी उपयोगी और सार्थक हो सकती हैं आज के सेटिंग में, जहाँ पर स्टेट एंड सेंटर में कई कन्फ्लिक्ट्स हैं, स्टेट्स में कई कन्फ्लिक्ट हैं आपस में। अब हम आगे बढ़ रहे हैं उसी चैप्टर में और अब हम पढ़ने जा रहे हैं एक और सेगमेंट, इसके बाद और सेगमेंट पढ़ेंगे। यह है public acts, recordings and judicial proceedings. Recordings को आप रिकॉर्ड्स भी कह सकते हैं। देखिए, ये बात तो क्लियर है कि एक स्टेट अपने तहत अपने राज्य में जो कानून बनाता है, तो आपने ये पढ़ा कि टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का सिस्टम एग्जिस्ट करता है। हमने जुरिस्डिक्शन की एक्सपेंशन में, उसकी एग्जीक्यूशन में टेरिटरी पढ़ी थी। जैसे यूनियन के लॉज पूरी कंट्री पे और कंट्री के किसी एक भाग पे लागू होते हैं, इसी तरह से एक स्टेट का लॉ तो उसकी टेरिटरी तक ही लागू होता है। जब टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का कंसेप्ट हमारी कंट्री में एग्जिस्ट करता है तो ये यकीनन ही है कि वो जो राज्य है उस राज्य में तैयार हुई कई तरह के रिकॉर्ड्स, उस राज्य के द्वारा पास किए गए कई तरह के एक्ट, यानी कि उस स्टेट के लेजिस्लेचर के वो जो एक्ट्स हैं, उस स्टेट की जो एग्जीक्यूटिव के खुद के एक्ट्स हैं, तो एग्जीक्यूटिव एक्ट्स, लेजिस्लेटिव एक्ट्स, उस स्टेट के द्वारा मेंटेन किए जा रहे कई तरह के रिकॉर्ड्स भी उसी स्टेट तक लिमिटेड हो जाएं, भी उसी स्टेट तक लिमिटेड हो जाएं। इससे पूरे देश भर में केंद्र सरकार के तहत हो रहे कामों को निर्णायक रूप देने में समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, देश की इंटीग्रिटी को अचीव करने में समस्याएं हो सकती हैं। Seamless transaction of the people, seamless transaction of the goods and services, intercourse, trade and commerce, it can be problematic. उदाहरण के तौर पर किसी भी एक राज्य के द्वारा वहाँ की विधानसभा में कानून बना करके वहाँ की यूनिवर्सिटी का गठन होता है।
आप उस यूनिवर्सिटी से डिग्री प्राप्त करते हैं, आप उसी डिग्री के आधार पर, मान लीजिए आपने बिहार में डिग्री प्राप्त की, डिग्री बिहार की एक यूनिवर्सिटी से मिली जो कि वहाँ के स्टेट लॉस के द्वारा बनी है, वो डिग्री के माध्यम पे आज आप पंजाब में काम कर रहे हैं, आपकी वो डिग्री पंजाब में वैलिड है कि नहीं बताइए? वैलिड है ना? उस स्टेट के उस एक्ट का, उस एक्ट के तहत बनी उस यूनिवर्सिटी का जुरिस्डिक्शन तो उस राज्य तक है, लेकिन उसकी अवार्डेड डिग्री की वैल्यू तो पूरी कंट्री में है। आप बिहार बोर्ड से हैं, आपने टेंथ की, आपने ट्वेल्थ की बिहार से, आपने ग्रेजुएशन की बिहार से, और पंजाब पीसीएस देने आए हैं, बस आपने पंजाबी का पेपर कर लिया टेंथ का। अब पंजाब पीसीएस में बैठने से आपको पंजाब सरकार रोक सकती है कि आपकी दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन की डिग्री यहाँ मान्य नहीं है? ऐसा नहीं हो सकता ना, ऐसा नहीं हो सकता ना, मान्य है। आप ग्रेजुएशन तक बिहार में हैं, आप मास्टर्स पंजाब में गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी कर, से करना चाहते हैं, बस एक दस्तावेज चाहिए, माइग्रेशन सर्टिफिकेट। और पहले टीसी लगती थी, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, बस एक माइग्रेशन सर्टिफिकेट दीजिए, आइए जीएनडीयू में पढ़ाई करिए। आपको सीधे ग्रेजुएशन के बाद मास्टर्स में कैसे एनरोल कर लिया उन्होंने? क्योंकि पंजाब राज्य ये नहीं कह रहा है कि आप ग्रेजुएशन भी पंजाब की ही किसी यूनिवर्सिटी से किए होने चाहिए, तब उसको मान्यता होगी। आप कहीं से भी हैं उसकी मान्यता है, क्योंकि मान्यता प्रमाणित है। प्रमाणिकता की बात भी हम अभी करेंगे, लेकिन अब जरा विचार करिए कि बिहार की दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन की डिग्री पंजाब में वैलिड ना हो तो कितने इंजीनियर्स, कितने डॉक्टर्स, कितने प्रोफेशनल्स, कितने ऑफिसर्स पंजाब में काम करने से ही इनकेपेबल हो जाएँगे। तो ये फ्रीडम ऑफ मूवमेंट पे इनके इंक्रोचमेंट है कि नहीं है? इस तरह की आर्टिकल 19 आपको एक तरह पे freedom of trade, commerce and occupation देता है, फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन देता है, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट देता है। बट इस तरह की अगर एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच में इस तरह के प्रतिबंध लगने लग जाएँ, अगर किसी एक राज्य के रिकॉर्ड, एक राज्य के एक्ट, एक राज्य की जुडिशियल प्रोसीडिंग्स किसी दूसरे राज्य में मान्यता ही ना प्राप्त कर पाएँ, तो इससे भी तो एक तरह की रिस्ट्रिक्शन क्रिएट होती है पूरे भारत भर में, आपकी मूवमेंट पे, आपके कामकाज पे, आपके रोज़गार पे, आपके व्यापार और वाणिज्य पे, यानी कि ट्रेड एंड कॉमर्स पे, आपके आवागमन यानी कि इंटरकोर्स पे, आदान प्रदान पे होती है कि नहीं? तो इससे भी तो वो जो साइकोलॉजिकल इंटीग्रिटी हमें अचीव करनी थी कंट्री की, वो जो social, economic, political, cultural integrity achieve करनी थी, वो नहीं हो पाएगी। तो ऐसे प्रावधान होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए कि इस तरह का भी एक कंसेप्ट रखा जाए कि एक राज्य के द्वारा मेंटेन किए जा रहे एक्ट्स, उनके रिकॉर्ड्स और उनकी उस राज्य में हो रही जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के जो भी वर्डिक्ट्स हैं, जजमेंट्स हैं, उनके भारत भर में मान्यता प्राप्त हो, भारत भर में वो मान्य हो। इसकी अनिवार्यता है कि नहीं है?
इसकी अनिवार्यता है। यदि आपकी डिग्री पर कोई प्रश्न चिन्ह है और उस डिग्री के तहत आपने यहाँ पर कोर्ट में केस लगा रखा है और यहाँ के पंजाब के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उस पर निर्णय दिया है कि डिग्री सिद्ध है, डिग्री वाजिब है, यानी कि जेन्युइन है, तो वह क्या कोर्ट का ऑर्डर आपको बिहार में नौकरी लेने के लिए काम नहीं आ जाएगा कि देखिए मेरी डिग्री वैलिड है, पंजाब में जालंधर के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का ये ऑर्डर है, ऑर्डर की कॉपी मैंने साथ में लगा रखी। अक्सर आपने सुना होगा, सर मैंने ऑर्डर की कॉपी लगा दी है, सर मैंने ऑर्डर की कॉपी लगा दी है। वो किस किस राज्य के किस किस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऑर्डर की कॉपियाँ होती हैं देखिए, वो आपके यहाँ पर मान्य है तभी तो है, मान्य है कि नहीं है? मान्य है। समझ आई बात? तो ये बहुत ज़रूरी होता है। पंजाब, पंजाब का ही उदाहरण ले लीजिए, आप बठिंडा से हैं, वहाँ के तहसीलदार से ओबीसी का सर्टिफिकेट बनवा लाए, बनवा लाए ना। जालंधर में मान लीजिए यहाँ पे किसी तरह की सर्विसेज के लिए उसकी उपयोगिता चाहिए, तो जालंधर का डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कॉम्प्लेक्स उसको स्वीकार करेगा कि नहीं करेगा? करेगा। इस तरह के कई अंतर्राज्यीय सर्टिफिकेट हैं आपके, कई इंटरस्टेट सर्टिफिकेट्स होते हैं आपके, कई इंटरस्टेट प्रमाण पत्र होते हैं आपके, उनकी प्रामाणिकता होती है, वो मान्य होते हैं। किस बेस पे होते हैं? इसी बेस पे होते हैं। आप यदि पटना से हैं और आपने वहाँ से डिग्री की है, पटना के उस कॉलेज के दफ्तर ने एक रिकॉर्ड मेंटेन करके रखा है आपका, यहाँ ये फलाना फलाना साल में ये रोल नंबर इशू किया गया था और ये पर्सन निकला, इसके सिग्नेचर है। आपकी डिग्री पर संदेह है और ये कहा गया डिग्री जाली है, लेकिन अगर पटना के उस कॉलेज ने रिकॉर्ड सारा प्रस्तुत कर दिया है तो उस रिकॉर्ड को मान्यता मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? अगर ये कह दिया जाए कि पंजाब सरकार कह दे हम इस रिकॉर्ड को नहीं मानते, parliament will ask why, because only the parliament is capable which will decide कि कोई भी पब्लिक एक्ट रिकॉर्ड को प्रूफ करने का मोड क्या हो और उस इस किसी एक राज्य के एक्ट प्रोसीडिंग और रिकॉर्ड का इफेक्ट दूसरे राज्य में क्या आए। You will decide, the parliament will decide. If the parliament will make your document ineffective, it will become ineffective. If the parliament will change the mode of proof, then the mode will change. But if the modes are there given by the parliament, if your document is effective according to the laws by the parliament, then when the Punjab government will raise questions that we are not going to accept this particular record, then the government will ask, that government will ask why.
How can you not accept that document? We have managed, we have recorded that document according to the laws given by the central government or the state government. Why are you not following that? एक राज्य दूसरे राज्य के साथ भेद कर सकता है कि हम आपकी डिग्री, आपके कागज पत्र व्यवहार, आपके डॉक्यूमेंट्स को हम नहीं मानते, ये सब बेकार है। सही बात है कि नहीं? एक राज्य दूसरे राज्य को कह सकता है कि आपके वहाँ पर टेंथ में नकल मार करके बच्चे पास होते हैं, इसलिए आपके नब्बे नब्बे परसेंट है, हमारे स्टेट में आपकी टेंथ का सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। ऐसी बहुत बहस छिड़ी थी ना जब बिहार में नकल के बहुत से केस पकड़े गए थे, तब ये कहा गया था ना बहुत से राज्यों के द्वारा कि फिर हम बिहार के टेंथ के सर्टिफिकेट को मान्यता नहीं देंगे। तब फिर पार्लियामेंट, तब फिर सेंट्रल मिनिस्टर कैबिनेट से स्पष्टीकरण मांगा गया था पत्रकारों के द्वारा कि ये बात सही है, तो उन्होंने कहा था ऐसा कुछ भी नहीं है, all the certificates are equally valuable. The matriculation certificate of Bihar is ultimately proven and it is equally effective like the documents, uh, or the certificates given by the Punjab government to their students. So they are equally effective, they are proven. ये ना हो तो क्या-क्या हो सकता है, इमेजिन कर सकते हो? करने लगे हो कि नहीं? इमेजिनेशन ही चलानी है तुम्हारी। UPSC is all about the correlation, nothing else. Content learning, content understanding, content retention, content production, चार चीज़ें तो अपन कर लेंगे। एक चीज़ है जो इन चार चीज़ों के बाद उत्पन्न होती है, वो हमेशा के लिए आप ही को करनी है, पेपर तब क्लियर होगा और वो उसी एक से होगा, वो है कंटेंट कोरिलेशन। जो कोरिलेट करना चाहता है पेपर उसके हाथ में, उसके लिए पहले वो चार स्टेप फॉलो करने को पहले दिन ही बोरिया बिस्तरा लेके बैठ जाओ कि आज से मैं कोरिलेशन करूंगा। कोरिलेशन किधर से कर लोगे बेटा, जब पता ही नहीं कि पंजाब नक्शे पे किधर और बिहार किधर है। हाथ इधर कर रहे हैं, कहते पंजाब बिहार, बिहार इधर, पंजाब इधर। बिहार की राजधानी बोल बेटे पटना बोल, और पंजाब की चंडीगढ़। ये क्या स्टाइल है किसी बच्चे को पढ़ाने का? ये कैसी दब दबंगाई है? बोल बेटे, तो डर ही जाएगा वो, लखनऊ ही बोल दे गलती से। लेकिन बात इतनी सी है, कई बार सरल सी लगने वाली चीज़ें भी बहुत जटिल होती हैं। सरल सी लगने वाली चीज़ें भी क्या होती हैं बेटा, मुंह से बोलो, जटिल। मुंह तो ऐसे पैक करके बैठते हैं जैसे एक एक बार जबान हिलने का दस दस डॉलर पड़ जाता। इधर से इन्होंने एक बार जबान खोली तो उधर अमेरिकन गवर्नमेंट को टेन डॉलर डालने पड़ गए मेरे अकाउंट में, इसलिए उस सरकार का पैसा बचाते हैं ऐसे। मुंह खुलवाना ही पड़ता है। और बचपन से बेटा फिल्में तो देख रहे हो, पुलिस के हाथ क्या है, कानून के हाथ क्या है, लंबे बोल ना बेटा, डर क्यों रहा है, लंबे बोलने से क्यों डर रहा है? <laughs> तो कुल मिला के ये समझ आ गई ये प्रावधान क्यों जरूरी है। ओके, इसको अब कई सारे दस्तावेजों को कई सारे जगहों पर जोड़ करके देख लेना। ओके, इसको मेंटेन। जैसे कावेरी नदी। कौन सी नदी?
कावेरी।
कहाँ से निकलती होगी? बस ए ए आई ओ यू करने लगे ना वॉवल साउंड है? कर्नाटका कहाँ से निकलती होगी?
ब्रह्मगिरी
ब्रह्मगिरी पर्वतों से। कहाँ से? वहाँ से कहाँ से? बस कई बार कुर्ग डिस्ट्रिक्ट से।
कुर्ग।
और वहाँ से कहाँ से? कई बार सरल सी लगने वाली बातें जटिल हो जाती हैं। मैं बस इतना ही समझाना चाहता हूँ। मान लीजिए कावेरी नदी है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी में डिस्प्यूट है। सरकार को यदि डिस्प्यूट सुलझाना है, आंकड़े चाहिए कि नहीं? कर्नाटक सरकार ने अपने लेवल पर रिकॉर्ड मेंटेन किया है कि नदी यहाँ से गुजरती है, इसका इतना स्ट्रेच है, उसकी वजह से इतने गाँव तक ये पानी पहुँचाती है, इतना बेसिन का साइज़ है इसका, हमारे यहाँ पर ग्राउंड वाटर का लेवल ये चल रहा है, इतनी टाइप की क्रॉप्स चल रही है, इतने खसरे इसके सस्ते में पड़ते हैं। फिर तमिलनाडु भी ऐसा रिकॉर्ड बनाएगा, केरला। एक राज्य दूसरे राज्य के रिकॉर्ड को यदि मान्यता ही नहीं देगा, डिस्प्यूट का हल कैसे करेंगे? रिकॉर्ड्स की मान्यता होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? आप बताओ। होनी चाहिए। आई बात समझ में? तो इसलिए ये प्रोविज़न रखा गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कि public acts, recordings and judicial proceedings. तो जब हमारे जुरिस्डिक्शन टेरिटोरियल है ना कंट्री में, स्टेट टू स्टेट, तो ये हो सकता था कि बहुत हद तक एक राज्य दूसरे राज्य के रिकॉर्ड्स को, उनके डाटा को, उनके एक्ट्स को लेकर के सस्पिशियस हो जाए, प्रेजुडिस्ड हो जाए और मान्यता ना प्रदान करे। और यह मान्यता ना प्रदान करना भी इंटीग्रिटी को हैम्पर कर सकता था। इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने एक प्रोविज़न रखा है, full faith and credit. Provision क्या है? फुल फेथ एंड क्रेडिट देंगे हम आपके डाटा को। तो फुल फेथ एंड क्रेडिट का कंसेप्ट यहाँ पर क्या बताता है कि full faith and credit is to be given throughout the territory of India to public acts. Public acts legislative भी होंगे, एग्जीक्यूटिव भी। टू पब्लिक रिकॉर्ड्स, वो ऑफिशियल बुक्स हो सकती हैं, रजिस्टर्स हो सकते हैं, पब्लिक सर्वेंट्स के द्वारा बनाए गए उनके कार्यकाल में तैयार किए गए रिकॉर्ड्स हो सकते हैं। Full faith and credit is to be given throughout the territory of India to public acts, public records and judicial proceedings of the centre and every state. पूरे देश भर में केंद्र के और राज्य के तैयार द्वारा तैयार किए गए सभी तरह के पब्लिक एक्ट्स, पब्लिक रिकॉर्ड्स और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को पूरे देश भर में मान्यता मिलेगी। फुल फेथ एंड क्रेडिट मिलेगा, पूरी आस्था उस पर जताई जाएगी। समझ आई? सेंट्रल वाटर कमीशन ने सरफेस वाटर का डाटा कलेक्ट करके रखा हुआ है, सीडब्ल्यूसी ने। सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड ने सब सरफेस वाटर का यानी कि ग्राउंड वाटर का डाटा कलेक्ट करके रखा है। पंजाब कहते हम नहीं मानते, आप झूठ बोल रहे हो, नदी में से इतना पानी तो बहता ही नहीं है, आपने ज़्यादा बताया, पानी तो असल में कम बहता है, ऐसे तो देश नहीं चलेगा फिर यार।
आप मेरी मानोगे ही नहीं, कोई किसी की मानेगा ही नहीं, तो फिर तो तंत्र नहीं चलेगा। है बेटा, है कि नहीं है? राज्यों के द्वारा जंगल गिने जा रहे हैं, जंगलों के पेड़ गिने जा रहे हैं, उन जंगलों का आंकड़ा तैयार किया गया है और फिर state of the forest report दो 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 साल पे छप रही है और उसके तहत फिर जंगलों का आंकड़ा रिलीज हो रहा है। स्टेट्स के आंकड़े को केंद्र कहते हैं हम नहीं मानते, केंद्र के इस आंकड़े को state of the forest report को जंग राज्य जुटला दें कि झूठी है। वो कहें कि हमारे तेईस परसेंट के अराउंड जंगल हो गए, कहते हैं, बकवास, जंगल तो दस परसेंट चल रहा है। ऐसा कभी सुना आपने? उस पर क्रिटिसिज्म हो सकता है कि आपने ओपन फॉरेस्ट को भी इसमें काउंट किया, प्लांटेशन को, ट्रीज को भी इसमें काउंट किया, वो ठीक है, वो तो सरकार भी बताती है। लेकिन वो अगर बोला गया है कि साढ़े तेईस, तो अब किताबों में भी छपेगा साढ़े तेईस, कानून की अदालतों में भी चलेगा साढ़े तेईस, डिबेट डिस्कशंस और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में भी चलेगा साढ़े तेईस। अब कोई आके ऐसे नहीं कह सकता कोर्ट में ना मैं नहीं मानता, कोर्ट कहेगा क्या नहीं मानता, साढ़े तेईस है ही नहीं। क्या मैंने नापा है, मैंने देखा है, मेरा दिल कहता है ये दस से ऊपर नहीं है। कई बारी कोई रिश्तेदारी में ऐसे जीजा रहते हैं ना, ऐसे जीजा बैठे रहते हैं ना, जीजा लोग ऐसे, मैं मानता ही नहीं, इसकी तनख्वाह बाईस से ऊपर है ही नहीं, मैं नहीं मानता। जब भी कोई नया जीजा लेके आता हो पुराने के सामने तो उसको उसकी तनख्वाह बाईस से ऊपर लगती नहीं। तो वो जीजा ऐसे नहीं कर सकता, क्योंकि सामने वाले ने सैलरी स्लिप पहले ही पकड़ा रखी है, काट कटा के कहता हाथ में छियालीस, छियालीस मने छियालीस। अब इस जीजे की बाईस को हम क्या करें, पाँव हिलाते हिलाते बोल रहा है। ऐसे कोर्ट में आप ऐसे नहीं कह सकते कि देखिए my Lord मुझे लग रहा है कि जंगल तो दस परसेंट ही है। कहते क्यों, मुझे लग रहा है, मेरे दिल कह रहा है, मुझे ऐसा फील हुआ क्योंकि जब मैं गाड़ी पे घूमा हूँ दो चार स्टेट, मुझे पेड़ दिखा ही नहीं कहीं। वो वो जेन्युइन नहीं है। सरकार ने रिमोट सेंसिंग के मा-, इसलिए अगर आप देखें तो रिपोर्ट में ये जस्टिफाई करना जरूरी कि मेथडोलॉजी कौन सी यूज़ की, किस मेथडोलॉजी के बेस पे आपने डाटा कलेक्ट किया। तो वो बताते हैं कि हमने यहाँ पर फुट मार्क्स, अगर जानवरों को गिना है तो कहते हैं पग मार्क्स भी लिए हमने, कैमरास का भी यूज़ लिया है, रिमोट सेंसिंग का इस्तेमाल लिया गया है और ग्राउंड डाटा कलेक्ट किया गया है सेंसस का, सेंसस के अधीन तरीके से। फिर कोर्ट कहते, फिर कहते ओके ठीक, फिर उसको कोई चैलेंज कर सकता है ना, तो प्रमाणिकता के लिए मेथडोलॉजी है ना पूरी, पहले मेथडोलॉजी ऑप्ट की जाती, इसलिए कोई ऐसे ही नहीं कह सकता कि नहीं किरण ये तो आठ ही परसेंट है जंगल, इंडिया झूठ बोल रहा है, जो है सो है। ओके, इसलिए जीडीपी के डाटा पे बहुत बहस भी हुई लंबे समय तक कि जीडीपी का डाटा इतना नहीं है, नहीं है, नहीं है, है ना। केंद्र कहता रहा आस्था रखो रखो रखो, ठीक है। अब सेंटर ने मान लीजिए सेंसस कराया दस साल के बाद और उसमें कह दिया कि भाई देश की जनसंख्या एक सौ बत्तीस करोड़ है। कोई कह रहा है कि नहीं मैंने देख लिया है बंदे तो सौ ही करोड़ रह गए हैं कोरोना के बाद, बाकी तो उड़ा दिए सारे इन्होंने। ऐसा नहीं है, वो कलेक्शन डाटा एक्टिविटी हुई है। अब देखिए पूरी कंट्री की पॉलिसी फॉर्मुलेशन उस डाटा पे बेस्ड है।
तो डाटा को इजी ना समझे। एनएसएसओ का सर्वे होता है, सेंट, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कई सर्वेस कंडक्ट होते हैं, इकोनॉमिक सर्वे अपने आप में एक सर्वे है। इस तरह से अगर हम डाटा एक्ट्स और रिकॉर्ड्स को मान्यता देने से चूक गए, नीतियाँ, योजनाएँ, परियोजनाएँ, काम काज, व्यापार, वाणिज्य, मान्यताएँ सब स्थगित हो जाएगा। इसका महत्व समझ पा रही हो? रट्टा ना लगे इसलिए इतना बोल रहा हूँ कंठ से, वरना बात तो दो शब्दों में भी खत्म कर सकता था। ओके, इसलिए ये करना पड़ता है। अगला पॉइंट, ये क्या लिख दिया मैंने, मैनर। अगला point, manner and the conditions of proof and effect. Manner and condition, किस मैनर में और किन कंडीशंस में वो जो डाटा है वो प्रूवन है और वो डाटा है जो इफेक्टिव है एक स्टेट का दूसरे राज्य में, ये निर्धारित कौन करता है? पार्लियामेंट। अब पार्लियामेंट चाहे तो ये निर्धारित करके किसी भी डाटा को प्रूवन और इफेक्टिव बना दे, और पार्लियामेंट ही चाहे तो उसे अनप्रूवन और इनइफेक्टिव बना दे। तो द प्रोविजंस और the full faith and credit given by the first clause is subjected to the powers of the parliament under the second clause, is subjected to the powers of the parliament under the second clause. तो यूनिवर्सिटी अगर डिग्रियाँ बांट रही है तो यूनिवर्सिटी का यूनिवर्सिटी एक्ट बनना चाहिए विधानसभा में। ऐसी क्लियर कट गाइडलाइंस आ रखी हैं केंद्र से। ये नहीं है कि एक अमीर पिता के बेटे को ऐसा दिल किया, पापा मैं पढ़ा तो नहीं पर दिल करता है लोगों को डिग्रियाँ दूँ।